और मेरा जो एक्सपीरियंस है कि हर महीने में रोल ओवर लेवल से कम से कम बैंक निफ्टी हज़ार पॉइंट दूर होती है और निफ्टी कम से कम ढाई तीन सौ पॉइंट दूर हो गया।
ये जो स्टॉक्स आ रहे हैं, जैसे आईटीसी यहाँ पे सेल में आ रहा है, ये पोजिशनल बेसिस है, इंट्राडे बेसिस है?
ये तो ये काफ़ी यूनिक डेटा है जो आपको मेरे ख्याल से काफ़ी रेयर ये डेटा अवेलेबल है और ये बहुत एक्यूरेट एंड यूज़फुल डेटा है।
So hello everyone, welcome back to your channel. Well, आज इस वीडियो के अंदर आपको एक कंप्लीट डेमो मिलने वाला है एक ऐसे सॉफ्टवेयर का जो आपकी option trading के अंदर, इनफैक्ट पूरे stock market के अंदर, चाहे आप शॉर्ट टर्म में इन्वेस्टमेंट करते हो या फिर इंट्राडे ट्रेड करते हो या पोजिशनल trading करते हो, तीनों में काफी हेल्प करने वाला है। इस सॉफ्टवेयर के ऊपर हमने पहले भी बात करी थी, आज इसके ऊपर कंप्लीट डेमो करने वाले हैं और नाम है autotrender. तो autotrender को किस तरीके से आपको मोस्ट एफिशिएंट तरीके से यूज करना है, इसमें कितने सारे features हैं, वो फीचर से आपको क्या पता लग सकता है, उससे क्या व्यू बन सकता है, क्या आप मार्केट के ट्रेंड को प्रिडिक्ट कर सकते हैं, किन स्टॉक्स में तेजी आने वाली है, किन सेक्टर्स में तेजी आने वाली है, बहुत सारी चीजें इस सॉफ्टवेयर के अंदर है। और सही बताऊं, सारे features तो मुझे भी अभी तक नहीं पता, तो मेरे लिए भी ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, because सारे features जैसे मैंने बोला मुझे भी नहीं पता है। और आज हमारे साथ नितिन मोरारका जी ऑलरेडी हैं, जो कि एक चार्टेड अकाउंटेंट है, सेबी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल है, जो कि आपको इस पूरे डेमो के साथ गो थ्रू करने वाले हैं, आपको एक एक चीजें डिटेल में बताने वाले हैं। और सर मैं ऑडियंस की तरफ से क्वेश्चंस भी पूछने वाला हूँ। सो सर शुरू करते हैं आज की वीडियो के साथ।
देखिए, autotrender एक तरीके से जो मेरे 20 साल का trading करियर है उस एक्सपीरियंस का सारा हम लोगों ने कोडिंग कर दी है।
हम्म।
तो इसमें जो भी चीज़ें हैं वो सारे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से सीखी हुई चीज़ें हैं और ये मेरा ही एक्सपीरियंस नहीं है, मेरे मेंटर्स का या जो हमारे ब्रोकिंग हाउस में जो ट्रेडर्स हैं उनके एक्सपीरियंस से जो चीज़ें इवॉल्व हुई उन चीज़ों को हम लोगों ने कोड करके एक autotrender नाम से एक प्रोडक्ट बनाया।
हम्म।
और इसके अंदर चाहे आप इंट्राडे option trading करें या फिर आप डिलीवरी बेस्ड trading करें या फिर आप किसी स्टॉक में करें, ये सारे के सारे features इसमें इनकॉर्पोरेटेड हैं और काफ़ी सिंपल तरीके से आप देख सकते हैं।
जी।
इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो अभी सबसे पहले मैं आपको हाईलाइट करता हूँ। अब जैसे ये जब आप इसे लॉगिन करते हैं तो S M C auto trender, auto trender का मतलब हो गया कि ये ऑटोमेटिक आपको ट्रेंड इंडिकेट करता है। अब इसमें आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि वन टू थ्री फोर ये चार आपको दिख रहे हैं सामने रोज यहाँ पे स्टॉक्स चल रहे हैं, five minute and fifteen minute.
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे इंट्राडे में स्टॉक्स आपको सिग्नल्स आते हैं कि मुझे कौन से स्टॉक्स में बाइंग करनी चाहिए या सेलिंग करनी चाहिए।
राइट।
तो ये जो फर्स्ट कॉलम है वन, इसमें इंट्राडे में वैसे हैं और अगर इस साइड देखेंगे तो ये रेड में आते हैं जो सेल सिग्नल आते हैं।
एक्चुअली आज हम ये संडे को रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो संडे को अभी, अ, स्टॉक्स रिकमेंडेशन नहीं आएंगे, बट जिस दिन आप देख रहे होंगे उस वक्त लाइव मार्केट होगा, तो आपको स्टॉक्स यहाँ पर दिख जाएंगे चलते हुए। तो ये अभी फ्राइडे का डेटा आ रहा होगा सर, राइट?
हाँ, ये डेटा अभी, अ, मतलब अपडेटेड डेटा नहीं है, आज, अ, ये फ्राइडे का डेटा है।
हम्म।
तो यहाँ पे जैसे 80 परसेंट टाइम फ्रेम है, इसमें वैसे स्टॉक्स आते हैं जिसकी 80 परसेंट चांसेस हैं कि वो स्टॉक ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ जाएंगे।
हम्म।
तो जैसे आप ग्रीन में देख रहे हैं तो वो 80 परसेंट प्रोबेबिलिटी है, और जो रेड में देख रहे हैं उसके 80 परसेंट प्रोबेबिलिटी है कि वो नीचे जा सकती।
जी। ये ई क्यू हर स्टॉक के बाद क्यों लिखा है? इक्विटी, इक्विटी मतलब आप फ्यूचर्स क्या नहीं है, इक्विटी बेस्ड है।
इक्विटी, इक्विटी यानी नहीं, ये हाँ, इक्विटी के बेसिस पे ये कैलकुलेशंस चल रही है, क्योंकि फ्यूचर्स जो कैलकुलेशन लगी हुई है वो इक्विटी पे लगी हुई है, इसलिए ये इक्यू लिखा आ रहा है।
हम्म हम्म
रिलेटिव स्ट्रेंथ थर्ड कॉलम है। रिलेटिव स्ट्रेंथ मतलब कि जो स्ट्रॉन्गेस्ट हैं, जैसे आप देख रहे हैं कि एसबीआई आ रहा है यहाँ पे, उसके बाद जील लिमिटेड आ रहा है, तो जो पूरे मार्केट में सबसे स्ट्रॉन्ग शेयर होगा वो ये पकड़ के लाएगा कि नहीं आपको ये हाईली प्रोबेबल है, इसमें आप ट्रेड कर सकते हैं।
हम्म।
तो पूरे मार्केट में देखिए आर स्ट्रेंथ में केवल दो स्टॉक बाय में आ रहा है और एक स्टॉक सेल में आ रहा है।
ये जो स्टॉक्स आ रहे हैं, जैसे आईटीसी यहाँ पे सेल में आ रहा है, ये पोजिशनल बेसिस है, इंट्राडे बेसिस है?
ये इंट्राडे बेसिस पे है, सब इंट्राडे बेसिस पे है।
ये सब कुछ इंट्राडे है। Okay।
और इसमें बेसिकली कैलकुलेशन क्या है, जब आप इस पर क्लिक करते हैं, सपोज मैंने एसबीआई पे क्लिक किया तो एसबीआई में नौ इंडिकेटर्स टेक्निकल इंडिकेटर्स हैं, वन टू थ्री फोर, इसमें बॉलिंगर बैंड है, आरएसआई है, मूविंग एवरेज है।
हम्म। मतलब लोगों को टेक्निकली चार्ट पे प्लॉट करने की जरूरत नहीं है।
जरूरत नहीं है, आप चाहो तो नौ इंडिकेटर प्लॉट नहीं कर सकते एक चार्ट पे, बट उस नौ इंडिकेटर की जो कैलकुलेशन है, जो फॉर्मूलेज हैं, उस फॉर्मूले से बेसिकली हम हर टाइम फ्रेम में चेक करते हैं कि वो फॉर्मूला का आउटपुट क्या है।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे ये suppose indicator number one is a moving average, तो ये फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में भी बोल रहा है कि अप है, फिफ्टीन मिनट में भी बोल रहा है अप है, थर्टी मिनट में भी बोल रहा है अप है, और सिक्सटी और डेली में भी बोल रहा है अप है।
हम्म। Right।
Indicator number two for example is a say Bollinger band.
हम्म।
तो ये इंडिकेशंस तो अब
बट ये आपके इंटरनल इंडिकेटर है, इसलिए नाम नहीं लिखा हुआ।
इसलिए नाम नहीं लिखा हुआ है, करेक्ट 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 करेक्ट।
हाँ, वो हमारा सीक्रेट है।
तो ये बेसिकली अब ये जितने भी बॉक्सेस हो गए, nine indicator five time frame, तो फोर्टी बॉक्सेस बन गए। इस फोर्टी में से कितने परसेंट बाई में है, ये देखिए ऊपर सेंटिमेंट एवरेज आ रहा है 96 परसेंट बाई में है और फोर परसेंट सिक्स सेल में है।
राइट।
और इसका मैक्सिमम कॉल्स का ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे आ रहा है और मैक्सिमम पुट्स का ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे आ रहा है। तो ये जो बॉक्सेस हैं, ये जिसमें भी 80 परसेंट से ऊपर बाय सिग्नल होंगे वो आपको यहाँ पे होम पेज पे ऑटोमेटिक फिल्टर होकर ये स्टॉक्स आने लग जाते हैं रिलेटिव स्ट्रेंथ में।
हम्म।
तो इस तरीके से कैलकुलेशंस बना करके इजी की हुई है कि एक रिटेल कोई भी आदमी जो ट्रेड कर रहा है वो स्टॉक आइडेंटिफाई होकर के उसके सामने आ जाए। फिर अगर वो चार्टिंग देख रहा है तो वो चार्ट्स देख कर उसके ऊपर ट्रेड इनिशिएट कर सकता है।
जी।
वैसे देखिए अब यहाँ पे आईटीसी सेल में आ रहा है, तो अभी मैंने आईटीसी पे क्लिक किया तो आईटीसी में आप देख पा रहे हैं नौ इंडिकेटर हैं, नौ में से majority of the signals negative हैं, यानी बारह परसेंट बाय हैं और एटी एट परसेंट सेल हैं।
जी।
इसका मतलब I T ITC में हम सेलिंग के साइड ट्रेड देख सकते हैं।
हम्म।
तो इस तरीके से ये मॉडल बिल्ट है जिसमें कि सारा डेटा ऊपर आता है। इसमें एक बहुत यूनिक डेटा है, वो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, निफ्टी डेटा इंडिकेटर।
हम्म।
ये हमने होम पेज पर डाला हुआ है निफ्टी डेटा इंडिकेटर, और इसी के नीचे आ रहा है ऑप्शन डेटा इंडिकेटर।
हम्म। हम्म।
अब ये निफ्टी डेटा इंडिकेटर क्या है, ये बेसिकली क्या है, मार्केट में जो trading होती है वो बिड और आस्क पे trading होती है।
हम्म।
तो मार्केट में ज़्यादा trading बिड पे हो रही है कि आस्क पे हो रही है, उसकी हम कैलकुलेशंस करते हैं।
ओ ये ये एक बार लोगों को थोड़ा सा बताना ज़रूरी है।
देखिए, जो भी ऑप्शन ट्रेडर्स होते हैं वो नॉर्मली एग्रेसिव ट्रेडर्स माना जाते हैं, यानी कि ऑप्शन ट्रेडर कभी भी बिड लगा के कॉल या पुट नहीं खरीदता। ऑप्शन अगर उसको खरीदनी है तो वो हिट करके ही लेगा, या बेचेगा तो हिट करके ही बेचेगा।
हम्म।
तो बिड का मतलब आपने बाइंग प्राइस जिस भाव पे आप लेना चाह रहे हैं, और आस्क का मतलब आपने सेल प्राइस लगाया।
हम्म।
तो सपोज मैं ऑप्शन बायर हूँ और मुझे कॉल ऑप्शन लेना है तो मैं हिट करके कॉल लूँगा।
हम्म।
तो हम ये कैलकुलेट करके करते हैं कि हिट करके कितनी क्वांटिटी ट्रेड हो रही है और और बिड पे कितनी क्वांटिटी बेची जा रही है, और उसका नेट डिफरेंस आप निकाल लीजिए। अगर नेट डिफरेंस पॉजिटिव है, इसका मतलब बायर ज़्यादा माल ले रहा है कंपेयर टू सेलर, और ये कॉल एंड पुट दोनों में निकालते हैं या निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों में निकालते हैं। तो उससे हमें ये डेटा मिलता है कि ओवरऑल निफ्टी में बाइंग इंटरेस्ट है या सेलिंग इंटरेस्ट है। जैसे कि आप निफ्टी में देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये बाइंग इंटरेस्ट है चार लाख शेयर का, यानी निफ्टी में चार लाख शेयर किसी ने हिट करके उठा लिया है। तो अगर ये ग्रीन में है, ये पॉजिटिव है, इसका मतलब मार्केट ऊपर की तरफ रहे।
ये सब इंट्राडे बेसिस है।
ये सब इंट्राडे है। और बैंक निफ्टी में आप देखिए करीब करीब साढ़े तीन लाख शेयर का ये डेटा पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब किसी ने साढ़े तीन lakh share basically bid ask पे जो trading हो रही है उसमें ये बेसिकली बायर एग्रेसिव है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब इसी को अगर आप ऑप्शंस में देखेंगे तो ऑप्शंस में फ्राइडे को क्या हो रहा था, कॉल में भी सेलिंग थी, पुट में भी सेलिंग थी।
हम्म।
तो यहाँ पे ऑप्शन का डेटा ये बोलता है कि हमें फ्राइडे के दिन कॉल पुट निफ्टी की ट्रेड नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कॉल में भी सेलर है, पुट में भी सेलर है, वहाँ पे साइडवेज है।
अच्छा। तो वहाँ पे साइडवेज रहने के चांसेस है।
तो इसको आप पीसीआर से भी कंफर्म कर सकते हैं कि फ्राइडे को पीसीआर बिल्कुल फ्लैट था, और अगर ये दोनों डेटा आपको नेगेटिव दिख रहे हैं तो इसका मतलब ये क्लियर है कि हमें स्ट्रैडल बेचनी चाहिए, हमें कोई भी ऑप्शन नहीं खरीदनी चाहिए। और जैसे ही नो trading हो गया, हाँ, या आप स्ट्रैडल बेच के पैसे कमा लो।
तो उस दिन नो trading डे हो गया आपका, फैमिली के साथ जाके मजे करो उस दिन। हाँ, अगर आप बायर हो नेट तो उस दिन मत ट्रेड करो।
हाँ हाँ, और अगर सपोज कीजिए पीसीआर पॉजिटिव है और यहाँ पे आपको डेटा में दिख रहा है कि कॉल ऑप्शन में बायर बैठा है और पुट ऑप्शन में सेलर बैठा है और यहाँ पे इम्बैलेंस है, तो आप बड़े आराम से कॉल खेलिए और आपकी विनिंग प्रोबेबिलिटी कम से कम सत्तर परसेंट आपको दिखेगी।
हम्म।
और साथ साथ आप और निफ्टी के डेटा को भी देख लीजिए कि भाई निफ्टी में भी फ्लो है कि नहीं। तो निफ्टी में भी बायर है, बैंक निफ्टी में बायर है तो अच्छी बात है, और नहीं है तो कम से कम निफ्टी में बायर है और कॉल में यहाँ पे बायर और पुट में सेलर है, तो ये क्लियर कॉम्बिनेशन होगी, और पीसीआर पॉजिटिव है तो क्लियर कॉम्बिनेशन है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी।
हम्म।
तो ये काफ़ी यूनिक डेटा है जो आपको मेरे ख्याल से काफ़ी रेयर ये डेटा अवेलेबल है और ये बहुत एक्यूरेट एंड यूजफुल डेटा है। तो ये एक,
हमने पीसीआर के ऊपर वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ, अगर आपने नहीं देखा तो लेटेस्ट वीडियो जो है उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, उस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं।
तो देखिए ये तो होम पेज पे इसलिए डाला हुआ है क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, और इसी के साथ साथ एक और काफ़ी रेलेवेंट एंड इंपॉर्टेंट डेटा के बारे में मैं डिस्कस करूंगा आपसे।
हम्म।
देखिए इसमें ये डेटा भी हम लोगों ने समझा कि किस तरीके से ये हम फ्लो को देखते हैं, और इसमें एक बहुत यूनिक डेटा है निफ्टी बल्क एवरेज और बैंक निफ्टी बल्क एवरेज। तो हम लोग ये देखते हैं कि हर मंथ से अगले मंथ में रोल ओवर्स होते हैं और रोल ओवर किस रेट पे हुए हैं ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो काफ़ी कम लोग देखते हैं। तो बेसिकली निफ्टी बल्क एवरेज अभी जो फरवरी की एक्सपायरी है इसकी बल्क एवरेज आ रही है इक्कीस हज़ार छः सौ बारह, यानी जो भी रोल ओवर्स में आउटस्टैंडिंग ओपन इंटरेस्ट है उसकी एवरेज है 612।
हम्म। हम्म।
यानी मार्केट अगर इसके ऊपर है तो जो बायर है वो कंफर्टेबल है, जिसका ओपन इंटरेस्ट बाय का है वो कंफर्टेबल है, जो शॉर्ट वाला है वो ट्रैप है।
हम्म।
तो जब भी इस एवरेज से ऊपर मार्केट होती है उसमें हम कभी भी मंदी की पोजीशंस बनाते ही नहीं है, चाहे पीसीआर नेगेटिव भी होता है इंट्राडे में तो हम मंदी अवॉइड करते हैं।
मतलब दोबारा समझाइए इसे, क्या बोला आपने?
मतलब अगर हमें पूरे मंथ का ट्रेंड निकालना है तो हम निफ्टी बल्क एवरेज को देखते हैं और निफ्टी बल्क एवरेज यहाँ पे इक्कीस छः सौ बारह आ रही है, तो
हम्म। ठीक है। ये प्राइस हो गया एक निफ्टी का इक्कीस हज़ार छः सौ बारह।
612 इसे हम स्पॉट से कंपेयर करते हैं, फ्यूचर से नहीं। अगर स्पॉट लेवल निफ्टी 612 से ऊपर है, क्योंकि एक्सपायरी की जो कटान होगी वो स्पॉट से कटेगी, तो अगर निफ्टी स्पॉट इक्कीस छः सौ बारह से ऊपर है तो मार्केट का ट्रेंड पॉजिटिव है, हमें हर डिप पे बाय करके चलना चाहिए और कभी भी नेगेटिव सिग्नल मिले तो उसको अवॉइड करना चाहिए, वो एक ट्रैप होता है।
हम्म।
ठीक है, ये मेरा टेस्टेड मॉडल है। तो आपको बेसिकली ये लेवल नोट कर लेना है अपने डेस्क पे कि भाई इस मंथ का बल्क एवरेज ये है और इसके ऊपर अगर मार्केट है तो जब भी आपको सिग्नल मिले बाइंग का, आप बाइंग खेलिए, और मंदी का सिग्नल मिले तो उसमें कम क्वांटिटी कीजिए या अवॉइड कीजिए,
मतलब आप कह रहे हो कि अगर 612 के आसपास आ जाए तो वहां से आप बाइंग ऑन डिप करो।
बाइंग करें। या फिर अगर सपोज 800 भी है और 800 से कई बार क्या हुआ 700 आया, तो हमें कई बार लगता है मार्केट गिर जाएगी, बट ऐसा नहीं है, वो बस माल लेने आता है क्योंकि वो 600 से ऊपर ही है, वहाँ पे ऑलरेडी वहाँ से बाउंस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे फरवरी में अभी क्या हो रहा है, हर डिप पे बाइंग आ रही है और मार्केट का जो लो लगा है इस बार उन्नीस छः सौ इक्कीस छः सौ पचास लगा है, उससे नीचे जा ही नहीं रही है क्योंकि 612 पे बाइंग एवरेज है।
हर डिप पे बाइंग आ रही है। हम्म।
ठीक है, दूसरी बात बैंक निफ्टी की बाइंग एवरेज क्या है, बैंक निफ्टी की बाइंग एवरेज आप देखिए पैंतालीस है, 531, अब इसके नीचे इस एक्सपायरी में जा ही नहीं सकती है, जा ही नहीं, बहुत कम चांसेस हैं जाने के।
Forty five five thirty one. अच्छा।
अगर कुछ बहुत ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ आ जाए तो अलग बात है, अदरवाइज चांसेस बहुत रेयर हैं।
हम्म।
तो ऑप्शन राइटर क्या कर सकता है, इसके नीचे की आप क्रेडिट स्प्रेड बना लो, इसके नीचे की आप पुटे बेच दो, वैसे आप कमा सकते हो। आप बायर हो तो जैसे ही आपको कोई डिप मिले इसके आसपास मिले आप फिर खरीद लो। तो इस तरीके से इन लेवल्स का आप यूज़ कर सकते हैं और ये काफ़ी टेस्टेड और रिलायबल लेवल्स हैं।
जैसे अभी फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास बैंक निफ्टी गई, वहां से फिर बाउंस बैक ऊपर की तरफ ही आ गया।
हाँ हाँ, तो 45,000 स्पॉट स्पॉट हाँ वहीं से गई, वहीं से मार्केट काफ़ी तेज़ी से रिकवर कर गई, रिकवर कर गई।
स्पॉट स्पॉट बता रहा हूँ, फिर रिकवर कर गई पूरी।
और अभी आप देखेंगे तो मार्केट 45,000 45,800 के आसपास आ गई है।
राइट। राइट राइट राइट
तो आप ये मान के चलें कि अभी तो ये रैली चालू हुई है बैंक निफ्टी में इस महीने की, क्योंकि अभी ये 45,800 आई है, तो जो रोल ओवर लेवल है उससे बहुत ज़्यादा दूर नहीं गई है।
हम्म।
और मेरा जो एक्सपीरियंस है कि हर महीने में रोल ओवर लेवल से कम से कम बैंक निफ्टी हज़ार पॉइंट दूर होती है और निफ्टी कम से कम ढाई तीन सौ पॉइंट दूर होगी।
हम्म।
अगर वो ऊपर है तो ऊपर की तरफ, नीचे है तो नीचे की तरफ। तो इसका मतलब बैंक निफ्टी अभी कम से कम यहाँ से इस एक्सपायरी में 800-900 पॉइंट ऊपर जा सकती है।
ओके
तो ये ये लेवल बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये हमें
तो आप तो स्ट्रैटेजीज दे रहे हो सर बढ़िया बढ़िया लोगों को।
नहीं, मैं तो जो डेटा,
नहीं टू, टूल के साथ तो स्ट्रैटेजी भी निकल रही है ना।
हाँ बिल्कुल, अगर आपके पास डायरेक्शन क्लियर है तो आप कई स्ट्रेटजीज बना सकते हैं।
जैसे आपने क्रेडिट स्प्रेड बोला, अगर वो 45,000 के आसपास गई तो ऑलरेडी नीचे से आपने अगर सेलिंग करी, एटीएम सेलिंग भी करी, इन द मनी सेलिंग भी करी, तो, तो मजे आ गए लोगों को।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
और जो आप देख, आपने एक कमाल की बात बोली, क्योंकि ये चीज़ें एक्सपीरियंस से मिलेंगी, ये चीज़ें कहीं नहीं मिलेंगी कि आपने बोला यार जनरली निफ्टी दो सौ ढाई सौ पॉइंट ऊपर होती है रोल ओवर डेटा से, और बैंक निफ्टी कितने पॉइंट बोली आपने?
हम्म। हम्म। वो बैंक निफ्टी नॉर्मली हज़ार पॉइंट के आसपास होती है। उसका उसका रीज़न क्या है, कॉस्ट ऑफ कैरी होती है सौ रुपये की।
हजार पॉइंट होती। हम्म। हाँ,
तो निफ्टी में अगर सौ रुपये की कॉस्ट ऑफ कैरी है तो जो सौ रुपये तो कमाएगा ना जो पोजीशंस बनी है, तो इसलिए कम से कम 200 पॉइंट होती है।
तो सौ रुपये तो कमाएगा भी, राइट,
और निफ्टी में कॉस्ट ऑफ कैरी होती है 300 से 400 पॉइंट की बैंक निफ्टी में, तो कम से कम उसकी डबल तो कमाएगा ही ना, तो इसलिए मैंने मिनिमम बोला कि इतनी होती है।
बैंक निफ्टी में। हाँ, और ये आप कितने साल से देख रहे हो सर?
ये मैं डेटा करीब छः सात सालों से ट्रैक कर रहा हूँ।
तो ये तो इंपॉर्टेंट डेटा लगा मुझे।
हाँ हाँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट।
और जब ये नेगेटिव होता था,
नेगेटिव तो नीचे की तरफ जाती है भाई।
अब इसे इसे समझाते हैं, क्योंकि आज हम वीडियो बना रहे हैं एक बुलिश मार्केट के अंदर, वीडियो हो सकता है लोग पांच साल बाद देख रहे हो जब बेरिश मार्केट चल रहा हो, तो उस टाइम पे
अगर अगर देखिए बल्क एवरेज से नॉर्मली मैं क्या करता हूँ, बल्क एवरेज प्लस फिफ्टी पॉइंट और माइनस फिफ्टी पॉइंट, इस रेंज में मैं मार्केट को इनडिसीसिव मानता हूँ कि कुछ नहीं है मार्केट में, पता नहीं चल रहा है।
ठीक है।
ठीक है, अगर वो 50 पॉइंट से ऊपर निकल गई तो मैं ये समझता हूँ कि बुल ट्रैप है, मार्केट ऊपर जाएगा, और 50 पॉइंट माइनस चली गई तो ये समझता हूँ कि मार्केट में अब बियर ट्रैप है, मार्केट गिरेगी नीचे की तरफ।
नहीं, अब आप समझिए, जब बैंक निफ्टी को कोई देख रहा था बल्क एवरेज को फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड पे, और वो फोर्टी फाइव थाउजेंड चली गई, अब वो चली गई आज, तो ये ये क्या मानेंगे, पांच सौ पॉइंट नीचे चली गई वो,
हाँ। हाँ, चली गई आप। नहीं, 500 पॉइंट आप उसको बेसिकली परसेंटेज से देखिए कितनी पर मिनिमम एक परसेंट का आप एक परसेंट हो गया वहाँ पे।
एक परसेंट हो गया। हाँ।
जैसे इस बार क्या है कि ये बैंक निफ्टी करीब forty five thousand one hundred की तरफ चली गई थी।
हम्म हम्म।
हाँ, तो उसको देख के ये समझ में आएगा कि बैंक निफ्टी में कुछ ना कुछ अंडर परफॉर्मेंस है या इसमें सेलिंग हुई है, तो इसके कारण हम देख भी पा रहे हैं कि अभी परफॉर्मेंस नहीं आ रही है। बट अगर बैंक निफ्टी वापस बाउंस अभी हुई है, छियालीस के ऊपर निकलेगी तो इसमें बहुत तेज़ी से ऊपर की तरफ मूवमेंट आएगी, क्योंकि वो शॉर्ट ट्रैप होगा और एक्सपायरी भी आने वाली है, तो शॉर्ट ट्रैप होगा तो वो शॉर्ट कवरिंग के कारण मार्केट में मूवमेंट आ जाएगी।
हम्म। हम्म। तो यहाँ पर लोग अपनी स्ट्रैटेजीज भी प्ले कर सकते हैं अलग अलग इस डेटा के ऊपर।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
तो ये काफ़ी रिलेवेंट डेटा हो गया। इसके अलावा जैसे सेक्टर्स हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं कि आज के दिन में कौन सा सेक्टर चलेगा, तो जब अगर आप इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं तो इंट्राडे में ज़्यादातर ट्रेडर क्या करते हैं, वो सीधे स्टॉक में चले जाते हैं कि आज इंट्राडे मार्केट निफ्टी तेज़ हो रही है तो ये स्टॉक हम ले लेते हैं।
हम्म।
नॉर्मली प्रोसेस ये होना चाहिए कि सबसे पहले टॉप डाउन अप्रोच फॉलो करना चाहिए कि वर्ल्ड मार्केट क्या है, वर्ल्ड मार्केट तेज़ है तो वर्ल्ड मार्केट से एक आपको व्यू मिल गया। उसके बाद आपने देखा कि निफ्टी का क्या स्ट्रेंथ है, निफ्टी स्ट्रांग है फॉर एग्जांपल, तो फिर हमें उसी सेक्टर पे दाव लगाना चाहिए जो स्ट्रॉन्गेस्ट है। तो अब वो हमें कैसे पकड़ में आएगी, तो वो एक मॉडल है सेक्टर स्ट्रेंथ रैंकिंग बोल के, और ये बेसिकली फॉर्मूले पे डिराइव किया हुआ है निफ्टी के कंपैरिजन में। तो ये मॉडल ये बोलता है कि मार्केट में आज के दिन में सबसे स्ट्रॉन्ग बैंक रियल्टी है, उसके बाद बैंक निफ्टी है, पीएसयू है और वीकेस्ट मेटल है।
हम्म। हम्म।
ये ये बेसिकली 15 मिनट, 30 मिनट और 60 मिनट के टाइम फ्रेम में इंट्राडे है।
हम्म।
और अगर आप थोड़ा सा लंबा व्यू रख रहे हैं तो डेली टाइम फ्रेम हो गया, इसमें वीकेस्ट अभी क्या है, एफएमसीजी, और सेकंड वीकेस्ट अभी बैंक निफ्टी है क्योंकि बैंक निफ्टी चल नहीं रही है, और स्ट्रॉन्गेस्ट पीएसयू हमें दिख रहा है, और सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट एनर्जी है जिसमें रिलायंस है, ठीक है।
एफएमसीजी, बैंक निफ्टी है। हम्म। हम्म।
तो बेसिकली इन को हम देख करके अपनी पोजीशंस को हम कैरी फॉरवर्ड करते हैं। कई बार सपोज कीजिए मैंने कॉल ऑप्शन ले ली और मेरे पास कॉल ऑप्शन एफएमसीजी की है, आईटीसी की है या हिंदुस्तान लीवर की है, बट मेरे को सेक्टर में दिख रहा है कि ये लोवेस्ट लेवल पे है, तो अगर मैं इसकी कॉल होल्ड करूंगा तो मेरा टाइम वैल्यू डिके हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो as a positional option buyer मुझे केवल उन सेक्टर्स की ही कॉल ऑप्शन कैरी करनी चाहिए जो जिसकी रैंकिंग डेली में ऊपर के तीन में आ रही है, यानी रियल्टी, पीएसयू और एनर्जी, इन तीनों का कोई भी स्टॉक अगर आपके पास है तो आप उनकी कॉल ऑप्शंस को कैरी कर सकते हैं।
हम्म।
तो जब आप इन डेटा को देखेंगे तो आपको पोजीशंस को होल्ड करने में कॉन्फिडेंस आएगा अंदर से कि नहीं मैं सही सेक्टर में बैठा हुआ हूँ। और कई बार क्या होता है, सेक्टर की रैंकिंग इंप्रूव होती है, वो सबसे बड़ा बेनिफिट होता है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आ, ये ऑटो ऑटो अभी फिफ्थ रैंक पे है और तेरह तारीख को ऑटो सेल्स के नंबर आने वाले हैं।
हम्म। हम्म। राइट।
तेरह को ऑटो सेल्स के नंबर आएंगे। अब मंडे को मुझे ये ध्यान रखना है कि क्या सेल्स के नंबर आने के पहले इसकी रैंकिंग यहाँ से यहाँ आ रही है। अगर इसकी रैंकिंग यहाँ से यहाँ आ गई तो कल है बारह, बारह के पहले ऑटो सेल्स का नंबर और रैंकिंग इंप्रूवमेंट होना तेरह को ऑटो सेल, इसका मतलब कुछ ना कुछ एक्टिविटी है, तो मैं मारुति है या उसकी जो स्टॉक्स हैं उसके ऊपर फोकस करूंगा, अगर उसमें कुछ चार्ट्स में दिखेगा तो वहाँ पे हम बाय करके चल सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे सपोज कीजिए आईटी स्टॉक्स के रिजल्ट्स आने वाले हैं, इन्फोसिस के, टीसीएस के रिजल्ट्स हैं, और उसके एक दो दिन पहले आपने देखा कि आईटी के स्ट्रेंथ में इंप्रूवमेंट आ रही है, तो फिर आप ये समझ जाओगे कि कुछ ना कुछ आईटी के स्टॉक्स में पॉजिटिव मोमेंटम आने का चांस है, तो फिर आप उस तरीके से trading कर सकते हैं।
हम्म। क्या बात है।
तो ये इस तरीके से आपको डिसीजन लेने में ये बहुत हेल्प करता है। अब आप चाहते हो कि मुझे ये देखना है कि भाई पीएसयू में कौन सा स्ट्रॉन्ग है।
हम्म।
पीएसयू है तो पीएसयू में तो बहुत सारे हैं, bank of Baroda, SBI, Canara bank, PNB में क्या लूँ, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है।
hmm. PNB
तो उसके लिए हम लोगों ने क्या किया है, आपके लिए ये डिज़ाइन कर रखा है। इसमें आपको पीएसयू बैंक्स दिख रहे होंगे, ये देखिए प्राइवेट बैंक्स हैं और उसके नीचे पीएसयू बैंक्स हैं।
उसके नीचे PS right.
आप पीएसयू पे क्लिक करेंगे तो आपकी ये पीएसयू के स्टॉक्स जो मेन है, ये रैंकिंग आ गई। इसमें स्ट्रॉन्गेस्ट क्या दिख रहा है मुझे?
Bank of Baroda.
इंट्राडे में बैंक ऑफ बड़ौदा दिख रहा है, एसबीआई है अगर मैं इंट्राडे ट्रेड कर रहा हूँ, third Canara bank and fourth is PNB.
हम्म।
अगर थोड़ा सा लंबा व्यू लूँ तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट जो है वो कैनरा बैंक, पीएनबी, एसबीआई और बैंक ऑफ बड़ौदा है। ये परसेंटेज टर्म्स में कैलकुलेट करके आता है, बट इंट्राडे के व्यू लेंगे तो अब इसमें ट्रिक क्या है, अब इसकी मेन ट्रिक बताता हूँ। इन तीनों में, इन तीनों टाइम फ्रेम में कौन सा ऐसा स्टॉक है जो तीनों के फर्स्ट एंड सेकंड रो में है, आप मुझे निकाल के दीजिए।
हम्म। इन तीनों के bank of Baroda?
Bank of Baroda तीनों में है और एसबीआई।
हम्म।
तो पीएसयू में आप बैंक ऑफ बड़ौदा या एसबीआई इन दो स्टॉक्स में बेट कर सकते हैं। और यहाँ पे केवल मैंने चार स्टॉक यहाँ पे हम लोग फोकस कर रहे हैं। सपोज कीजिए मैं आपको प्राइवेट बैंक्स में लेके चलता हूँ, उसमें ज़्यादा ऑप्शंस मिलेंगे हमें।
उसमें ऑप्शन ज़्यादा आ गए।
अब, अब इसमें ट्रिक क्या निकालनी है, इस तीन टाइम फ्रेम में, इस तीन टाइम फ्रेम में आप मुझे वैसा स्टॉक बताइए जो फर्स्ट दो रैंकिंग में कौन सा स्टॉक कॉमन है।
हम्म। फर्स्ट दो में तो एक्सिस बैंक और आईसीआईसीआई दोनों ही हैं, कॉमन है।
कॉमन है तो इसमें आप दोनों में से किसी पे भी बेट कर सकते हैं।
हाँ।
और यही दोनों स्टॉक लीडर थे, ठीक है।
जी। हम्म।
और वीकेस्ट क्या है, इंडसइंड बैंक, आईडीबीआई, कोटक, ये सब वीक हैं, तो इन स्टॉक को अवॉइड करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जनरली ट्रेडर क्या करते हैं गलती, कि वो लगे कि अच्छा आईसीआईसीआई बैंक दो परसेंट बढ़ा हुआ है तो उसको छोड़ देते हैं और इंडसइंड बैंक गिरा हुआ है इसको ले लेते हैं, बट अल्टीमेटली गिरा हुआ और गिर जाता है और बढ़ा हुआ और बढ़ जाता है।
हम्म। हम्म बड़ा और बढ़ जाता है। हाँ।
तो इस तरीके से आपको ट्रेड डिसीजन लेना काफ़ी आसान हो जाता है। और इसमें एक और ऊपर डेटा दे रखे हैं हम लोगों ने कि ये जो किस लेवल पे इसमें बाइंग करनी चाहिए। जैसे आईसीआईसीआई बैंक की ये प्राइस है और बाय अबव ये वन जीरो थ्री जीरो, ये अभी का डेटा, लाइव मार्केट में ये डेटा चेंज होते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये बाय अबव,
तो ये तो एडवाइजरी आ गई फ्री फ्री एडवाइजरी हो गई।
हाँ ये एक तरीके से। और इसमें एक और चीज़ है, डिलीवरी, हाईएस्ट डिलीवरी किस रेट पे हुई है, ये देखने वाली चीज़ है।
हम्म।
तो आईसीआईसीआई बैंक की सबसे बड़ी डिलीवरी उठी है 1026 के रेट पे, तो 1026 के ऊपर है, 1030 की क्लोजिंग है, यानी ये पॉजिटिव है, तो वहाँ पे वो ग्रीन हो गया।
हम्म। पॉजिटिव है। हम्म।
एचडीएफसी बैंक की डिलीवरी है चौदह सौ सतासी पे और इसकी क्लोजिंग है चौदह सौ बावन पे, तो इसका मतलब ये सेलिंग में है।
हम्म। बावन हाँ। हम्म।
तो ये सब चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते
तो डिलीवरी जो उठी थी वो सेलिंग के लिए उठी थी, ये मान सकते हैं?
नहीं, डिलीवरी के प्राइस से नीचे यानी सेलर ज़्यादा एक्टिव है। डिलीवरी हाँ, किसी ने बेचा होगा ना,
भाई किसी ने उठाया तो किसी ने बेचा तो बेचा, बेचने वाले ने सही प्राइस पे बेच लिया।
सही प्राइस पे बेच लिया। अब आप डिलीवरी को भी डिटेल में देख सकते हैं, वो हम कैसे देखते हैं। अब जैसे डिलीवरी है, अब मैं आपसे यहाँ पे जैसे हम लोग अभी बात कर रहे थे एच डी एफ सी का, H D F C bank की डिलीवरी एक बार हम देखते हैं। H D F C bank की आप देखिए डिलीवरी नौ फरवरी की डिलीवरी आई है सिक्सटी सेवन परसेंट और इसकी एवरेज डिलीवरी होती है सिक्सटी टू परसेंट।
हम्म।
ये देख पा रहे हैं सिक्सटी टू परसेंट एवरेज डिलीवरी है।
हम्म। जी जी जी।
तो ये उन्नीस तारीख को हम देख रहे हैं कि हाईएस्ट डिलीवरी सेवेंटी फाइव परसेंट है और इस दिन का जो लो प्राइस है वो चौदह सौ अड़सठ है और हाई प्राइस है पंद्रह सौ दस।
हाँ। ठीक है। जी।
अब वन परसेंट लो से वन परसेंट नीचे और हाई से वन परसेंट ऊपर
तो चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह रुपए ऊपर नीचे मान लो आप।
मान ले, तो ये 1450 के नीचे अगर ये स्टॉक ट्रेड करने लग जाए तो मैं ये मानूंगा मंदी और वहां पे मैं पुट ऑप्शन खरीदूंगा।
हाँ। राइट।
अब जैसे ये 1450 तोड़ा तो मैंने पुट ले ली।
हम्म।
अब आप देखो अगले दिन यहाँ पे 1450 तोड़ दिया, ये लो लो लगा है चौदह, ये क्लोजिंग में आप देख, ये देखिए क्लोजिंग, हाँ तो आपको पैसा मिल गया ना तेरह।
हम्म। तो अगर मैंने सिर्फ नेक्ड पुट ऑप्शन लिया है तो पैसा मिल गया, बट मेरा टारगेट कितने परसेंट पे है?
टारगेट नॉर्मली जहाँ पे आपने लिया वहाँ से दो से तीन परसेंट की सेलिंग आपको, क्योंकि फ्रंट लाइन स्टॉक्स है तो फ्रंट लाइन में दो से तीन परसेंट स्टॉक में आपको सेलिंग मिल जाती है।
दो से तीन परसेंट पे मेरा टारगेट है।
हाँ, क्योंकि हम शॉर्ट टर्म की बात कर रहे हैं और अगर आप से मिड कैप में कर रहे हैं तो वहाँ पे तीन से पाँच परसेंट के बीच में होता है, बट फ्रंट लाइन में दो से तीन परसेंट में ऑप्शन आपकी डबल हो जाएगी।
हम्म।
तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि ये तेरह सौ अस्सी आया और फिर वापस ये अभी भी देख रहे हैं तो इसके इसी के आसपास चौदह सौ के आसपास ही ट्रेड हो रहा है। अभी भी हम देख पा रहे हैं कि ये जो प्राइस है ये करीब करीब चौदह सौ के आसपास ये नाइन फरवरी को। तो जब तक कि प्राइस आपका जो लो है उन्नीस तारीख का लो प्राइस है ये चौदह सौ अड़सठ अड़सठ है, चौदह सौ अड़सठ है ये ये बेसिकली, और ये पंद्रह सौ दस है हाई, पंद्रह सौ दस के ऊपर जाएगा तभी हम एच डी एफ सी बैंक को बुलिश मान, पंद्रह हाँ पच्चीस के ऊपर ही बुलिश मानेंगे, या फिर सेकंड कंडीशन में कोई नई डिलीवरी इससे ज़्यादा आ जाए तो वो रिलेवेंट हो जाएगा।
चौदह सौ पचास, चौदह सौ हाँ हाँ। आपने पंद्रह सौ दस के ऊपर पंद्रह रुपये और बोले थे, पंद्रह सौ पच्चीस। हम्म। तो सर एक बात बताओ ना, अगर कुछ भी ना करें हम पंद्रह सौ पच्चीस का कॉल ऑप्शन बेच के छोड़ दें,
हाँ, वो एज अ राइटर आप, आप उसके लिए भी उसके लिए भी बहुत अच्छा मॉडल मैं आपको इसी में दिखाता हूँ।
हैज ले लो। हाँ हाँ।
ये तो बहुत अच्छी चीज़ आपने पूछ ली। और इसमें स्टॉक एनालिसिस में हम आते हैं और स्टॉक एनालिसिस में हम आकर के H D F C bank के बारे में समझते हैं।
हम्म।
तो देखिए H D F C bank की जो अभी प्राइस है वो करीब करीब है, ऊपर आप देख पा रहे हैं चौदह सौ तीन के आसपास का प्राइस है, ठीक है।
राइट।
और इसका ओ आई कंसंट्रेशन डेटा आपके सामने है, ये, ये है ऑप्शन ओ आई कंसंट्रेशन इस पूरी एक्सपायरी का।
हम्म। हम्म, तो पंद्रह सौ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है।
पंद्रह सौ पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, वो ग्रीन वाली जो दिख रही है वो कॉल राइटर्स हैं और रेड वाली ये है, ये पुट राइटर है।
हम्म। हम्म।
और यहाँ पे चौदह सौ पचास पे है और अभी चौदह सौ के आसपास का रेट है, चौदह सौ पे पुट राइटर है।
हम्म। हम्म।
तो अब इससे ये समझ में आ रहा है कि चौदह सौ पे थोड़ा सपोर्ट है, ठीक है।
हम्म।
तो बैंक निफ्टी भी बाउंस करी है तो चौदह सौ का सपोर्ट है, ये सपोर्ट है, यहाँ पे पुट राइटर है और चौदह सौ पचास का रेसिस्टेंस है।
हम्म।
तो H D F C bank में ज़्यादा मूवमेंट इस महीने नहीं मिलनी चाहिए, 1400 से 1450 के बीच में ही होना चाहिए। और यहाँ पे कॉल राइटर है तो आप यहाँ की कॉल बेच सकते हैं, नहीं तो आप 1500 की खुली खुली कॉल बेच सकते हैं, वो सेफ है। तो इस तरीके से आप डेटा देख करके बड़े आराम से मार्केट का ट्रेंड पकड़ सकते हो। और कॉल लेना है, पुट लेना है, डिलीवरी भी यही बोल रही है। डिलीवरी क्या बोल रही थी कि सेल सिग्नल है, और यहाँ पे भी हमें यही समझ में आ रहा है कि कॉल राइटर्स ज़्यादा हैं, तो आप इसमें कॉल राइटिंग कर सकते हैं। और एक खास बात और,
बट आपके हिसाब से कॉल राइटिंग करनी चाहिए तो हेज करनी चाहिए,
नहीं मेरे ख्याल से क्रेडिट स्प्रेड्स करें तो ज़्यादा बेहतर है।
वही हेज हो गया ना यार।
हाँ, हेज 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 करके करनी चाहिए।
हाँ हाँ।
और इसमें जैसे हम लोग ऊपर अभी देख रहे थे, ये एक्सपायरी से पूरा ओपन इंटरेस्ट था, और ये आप देख रहे हैं नाइन्थ फरवरी का ओपन इंटरेस्ट है।
हम्म हम्म।
अब पुष्कर जी आप ये बताइए, नाइन्थ फरवरी को क्या एक्टिविटी इस पे हो रही है?
अरे कॉल ज़्यादा बिकी हुई है।
कॉल ज़्यादा बिकी हुई है, कॉल ज़्यादा बिक रही है और पुट में अनवाइंडिंग है, तो इसका मतलब हुआ कि एच डी एफ सी बैंक में मोमेंटम ऊपर की तरफ नहीं है, नीचे की तरफ है।
हम्म।
तो ये सब डेटा देख करके आप जज कर सकते हो कि हमें कॉल ऑप्शन लेना चाहिए, पुट ऑप्शन लेना चाहिए, किस तरीके से ट्रेड करना चाहिए।
क्या ये सेम चीज़ निफ्टी के लिए भी ऐसा चार्ट प्लॉट होता है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, निफ्टी और बैंक निफ्टी में भी हो सकता है, इनफैक्ट फिन निफ्टी में भी हो सकता है और मिड कैप में भी हो सकता है। और ये डेटा हर जगह काम करता है।
अच्छा।
सेंसेक्स में थोड़ी लिक्विडिटी कम है, बट जो ट्रेड सेंसेक्स को कर रहे हैं वो भी देख सकते हैं ये डेटा। तो ये पांचों के पांचों इंडेक्स में ये डेटा है और आप देख सकते हैं।
अच्छा। तो सर ये जो अभी हम दिखा रहे थे, मैं आपको बता देता हूँ ऑटो वर्जन को लुक एंड फील जो है इसकी दो तरीके की है। ये ओल्ड autotrender है, है ना सर, हमारे बिल्कुल क्लासिक वर्जन यूज करते हैं, क्लासिक वर्जन है, बट एक मॉडर्न वर्जन भी autotrender ने लॉन्च किया हुआ है। जब आप Subscription लेते हैं तो आपको कुछ इस तरीके की दिखा सकते हैं सर आप, ये इस तरीके का autotrender दिखेगा, सारी चीज़ें वही हैं, उसी तरीके से यहाँ पर दिखाई हुई है। आप चाहें तो नए वर्जन को भी यूज़ कर सकते हैं, पुराने वर्जन को भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये नई स्क्रीन दिखती है और आपको पुराने पे जाना है तो सर वो यूज़र बटन पे क्लिक कीजिएगा, हाँ इसी पे, तो आपको यहाँ पर दिखेगा विजिट ओल्ड साइट। तो आप यहाँ पे क्लिक करके इस पर अगर क्लिक करेंगे, क्लिक कर दीजिए, तो आपका पुराना वाला ये सेम आपका जो भी यूजर आईडी पासवर्ड होगा डालेंगे और लॉगिन होके बिल्कुल आपको जिस तरीके से सर ने दिखाया था वैसा दिखेगा। तो नए वाले का भी हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपको पूरा डेमो देने वाले हैं, आपको ये भी समझ आ जाएगा इसे भी कैसे चलाना है। ऑलमोस्ट सेम है, कोई फर्क नहीं है, बस इसका लुक एंड फील थोड़ा मॉडर्न है, उसका लुक एंड फील क्लासिक है। तो I think ये जो डेटा है ये अभी नितिन जी दिखाएंगे। अभी अभी जेन्युइनली मैं आपको बताऊं, इस सॉफ्टवेयर में बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी आपको समझना देखना बाकी है। मेरे हिसाब से आज आपने जितना सीखा है ना, आप पहले उतना नोट्स बनाइए, इस वीडियो को कई बार देखिए, क्योंकि मैं आपको जेन्युइनली बता रहा हूँ, इन्होंने बहुत बहुत शानदार डेटा आपके सामने एक थाली में परोस के आपको दे दिया। आपको एक कमाल की बात बताता हूँ, इंडिया के अंदर ना सर ये डेटा जो मिल रहा है ना, आपको पता है यूएस के अंदर अगर आपको सिंपली ऑप्शन चेन के अंदर ओपन इंटरेस्ट भी देखना होगा ना, जो एनएसई फ्री में देती है, उसके लिए भी आपको बहुत पैसे देने पड़ेंगे, मतलब सस्ता नहीं है।
नहीं, काफ़ी पेड और इनफैक्ट जो पार्टिसिपेंट वाइज ओपन इंटरेस्ट हमें एनएसई की वेबसाइट पे फ्री मिलता है। ये मैंने ट्राई किया था कि मुझे यूएस का भी मिल जाए और सिंगापुर निफ्टी का भी मिल जाए, तो वो एक तो मिलना मुश्किल है और मिलने के लिए बहुत ज़्यादा चार्जेस देने पड़ते हैं। तो ये तो हमें शुक्रगुजार होना चाहिए एनएसई का कि वो हमें सारा का सारा ओपन इंटरेस्ट का डेटा और participants wise open interest data free में प्रोवाइड कर रही है।
और ये जो डेटा का जिस तरीके से यूज करके इस AutoTrender सॉफ्टवेयर में डाला गया ना, मैं देखो आज हो सकता है एक रिटेलर हो सर, उसके बाद कम कैपिटल हो और वो लिमिटेड चीज़ें कर सकता है, बट अगर आपके पास जब कैपिटल डाइवर्सिफाई होगी ना, आपको समझ आएगा कि अलग अलग डेटा पे अलग अलग स्ट्रैटेजी बन सकती है। और जब आपके पास नॉन कोरिलेटेड डिफरेंट स्ट्रैटेजीज होंगी ना, आपका ड्रॉडाउन भी कम आएगा और आप लगातार पैसे बनाओगे मार्केट से। तो ये सब सीखना, इसे यूज़ करना आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकता है। आ, हम नेक्स्ट वीडियो में अब सीधा यहाँ पे हमने जो एक स्टॉक की बात करी थी एचडीएफसी की, हम स्टॉक की जगह सीधा Nifty, bank Nifty, mid cap, फिर निफ्टी, इन सब की बात करने वाले हैं। तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है, चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे आप ये वीडियोस मिस ना करें। AutoTrender का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, आप जाके इस सॉफ्टवेयर को यूज कर सकते हैं। इसका Subscription आपको लेना होता है, बट मेरे हिसाब से और आपको भी लग रहा होगा काफ़ी यूजफुल है, तो अच्छी चीज़ को हमें भी प्रमोट करना चाहिए। इसीलिए हमने नितिन जी को बोला कि आप अपना सॉफ्टवेयर डेफिनेटली लोगों को बताइए। ऑलरेडी बहुत सारे लोग यूज़ कर रहे हैं और जो यूज़ कर रहे हैं उन्हें भी इतना कुछ नहीं पता होगा मेरे को, I am very sure.
और इसमें क्या है कि आप यूज़ करके आपके दिमाग में अपने आप स्ट्रेटजीज क्रिएट होती है। जैसे अभी जब हम लोग वीडियो बना रहे हैं तो आपने मुझे कई सारी स्ट्रेटजी बता दी कि अच्छा इसको ऐसे कर सकते हैं, यहाँ पे हम क्रेडिट स्प्रेड बना सकते हैं, डेबिट स्प्रेड बना सकते हैं, बटरफ्लाइज बना सकते हैं।
हाँ,
तो आप डेटा जब देखते हैं तो आपके एक विज़न क्लियर होता है कि हाँ मुझे मेरा ये पाथ है, मुझे ऐसा करना है। आपका दिमाग खुलता है, आप कई trading स्ट्रेटजी बना सकते हो, कई तरीके से आप प्रॉफिट बना सकते हो इसको।
और मतलब अच्छी बात क्या है कि अगर आप एक की जगह आप मल्टीपल चीज़ों को ट्रैक करो और थोड़ा-थोड़ा फंड एलोकेशन मल्टीपल चीज़ों पे करो, तो मुझे लगता है वो बेटर रहेगा।
बिल्कुल।
आप लालची नहीं बनोगे, आप रूल के साथ रहोगे, आप चीज़ों को फोकस करके चलोगे, कहीं स्टॉप लॉस होगा तो कहीं बहुत अच्छा प्रॉफिट आ रहा होगा, तो ऑल इन ऑल आप प्रॉफिट बना के निकलोगे।
और एक और मैं यहाँ पे ऐड करूँगा, जब रिजल्ट सीजन आता है, साल में चार बार क्वार्टरली रिजल्ट्स आते हैं, उस समय ये डेटा इतना अच्छा काम करता है क्योंकि उसमें डिलीवरीज का डेटा, अब डिलीवरी बढ़ने लग जाती है क्योंकि स्टॉक्स में अगर बाइंग हो रही होती है और उसको आप कॉरिलेट कर लीजिए ऑप्शंस का डेटा से, तो आपको इतना अच्छा उस समय पकड़ में आएगी कई बार स्टॉक्स कि आपके जो ऑप्शंस हैं वो डबल तिबल हो जाते हैं कई बार।
वो बेसिकली ना जैसे जैसे लोग एडवांस होंगे ना सर, वो निफ्टी के कॉल और पुट और बैंक निफ्टी के कॉल पुट से थोड़ा सा बाहर देखेंगे तो ऑप्शन की दुनिया भी बहुत बड़ी है।
बिल्कुल।
सो, अभी बहुत कुछ सीखना बाकी है, हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए AutoTrender का लिंक मैंने आपको बोल दिया डिस्क्रिप्शन में कमेंट में। अगर आप stock market में नए हैं तो फ्री में जाके अपना Demat Account खुलवा सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। We will see you in the next video. Till the time, you go self made, ask your questions in the comment and जय हिंद।